देखिए क्या क्वेश्चन है, the total number of five digit numbers formed by using the digit one two three five six seven without repetition which are multiple of six. अक्सर आपने क्वेश्चन देखा होगा मल्टीपल ऑफ थ्री या डिविजिबल बाय थ्री होता है, पर यहां सिक्स दिया है। तो क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान रखना है कि जो नंबर डिविजिबल बाय सिक्स होते हैं या मल्टीपल बाय सिक्स होते हैं वो नंबर टू एंड थ्री से डिवाइड होना चाहिए। तो टू एंड थ्री से डिवाइड जब भी होगा कि जब नंबर इवन हो और नंबर का जो सम है वो थ्री से डिवाइड होता हो। तो जो पहले नंबर दिए गए हैं उनको आप सबसे पहले अच्छे से ऐड कर लीजिए। तो जब आप इसको ऐड करेंगे तो ये आता है ट्वेंटी फोर। अब ट्वेंटी फोर क्योंकि थ्री से डिवाइड होता है, इसका मतलब आपको फाइव डिजिट लेना है तो कोई एक डिजिट छोड़ना है, पर वो एक डिजिट क्या छोड़ेंगे? अगर आपने सपोज वन छोड़ा तो ये ट्वेंटी थ्री हो जाएगा जो थ्री से डिवाइड नहीं होगा, टू छोड़ा तो भी नहीं होगा, तो हम वो नंबर छोड़ सकते हैं आइदर थ्री और आइदर सिक्स। जैसे सपोज आपने थ्री को छोड़ा तो वन टू फाइव सिक्स सेवन ये भी थ्री से डिवाइड होगा, और अगर आपने सिक्स को छोड़ा सपोज तो वन टू थ्री फाइव सेवन ये भी थ्री से डिवाइड होगा, क्योंकि जब आप थ्री को छोड़ते हैं तो इसका सम होता है ट्वेंटी वन और जब सिक्स को छोड़ते हैं तो इसका सम होता है एटीन, और ये थ्री से डिवाइड होते हैं। बट क्वेश्चन में की है थ्री नहीं, डिविजिबल बाय सिक्स बोला, इसका मतलब हमें नंबर को समझना पड़ेगा कि यूनिट प्लेस पे इवन होना जरूरी है। तो मान लीजिए कि आपने थ्री को ड्रॉप किया तो आपके पास बचे हुए नंबर ये होंगे one two three sorry one two five six seven, और इस केस में आपको यूनिट प्लेस पर या तो टू लेंगे या सिक्स, यानी टू पॉसिबिलिटी होंगी। अब टू पॉसिबिलिटी होंगी, एक कोई कम हो गया तो फोर थ्री टू वन यानी twenty four into two forty eight, तो यही हो गया, पर फोर्टी एट आंसर नहीं होगा और फोर्टी सिक्स से छोटा हो नहीं सकता, तो दो आंसर तो रिजेक्ट। अब हो सकता है आपने सिक्स को ड्रॉप किया हो, अब आपने सिक्स को जब ड्रॉप किया होगा तो आपके पास नंबर्स ये बने होंगे। आप हमेशा एग्जांपल लीजिए जिससे क्लियर हो, वन टू थ्री फाइव सेवन, तो इसका मतलब यूनिट प्लेस पे आप टू ही रख सकते थे, ओनली टू, तो एक ही पॉसिबिलिटी हुई है ना। अब यहां पर फोर थ्री टू वन यानी ट्वेंटी फोर, तो दोनों को जब आप ऐड करते हैं तो आंसर होता है सेवेंटी टू। नोट कर लीजिए।